स्वामी जी, हम जैसे नमस्ते होता है, हम उसके लिए ओम जी यूज करते हैं यहाँ पे, तो उसका क्या रीजन है?
हाँ, तो नमस्ते बोल सकते हैं, ओम भी बोल सकते हैं। ओम तो भगवान का नाम है। जैसे लोग कुछ राम राम बोलते हैं, कोई जय श्री कृष्ण बोलते हैं, कोई सत श्री अकाल बोलते हैं, तो ओम एक ऐसा है जो सर्वव्यापक है।
जी
तो किसी किसी को बोल नमस्ते बोलने में भी दिक्कत है, हाँ, अलग अलग।
जी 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 नहीं, जैसे हम ओम जी यूज करते हैं तो आगे जैसे कि हम और को भी सिखाना चाहेंगे भाई ओम जी, तो कोई रीजन पूछने लगे हम क्या बताएँ उसको?
तो ओम, ओम नमस्ते ऐसा भी बोल सकते, नमस्ते बोल सकते हैं। तो ओम भगवान का नाम है और भगवान का नाम जितनी बार हमारी जुबान पर आएगा उतना ही हमारा मन, हमारी वाणी पवित्र होगी।
जी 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 जी।
यज्ञोपवीत वैसे तो क्या है कि षोडश संस्कार पे एक संस्कार है और उसी कुछ रीत रस्म भी शास्त्रों में दिखाई गई है कि उसी के मुताबिक हम उसको धारण कर सकते हैं।
हाँ,
और यह वैदिक संस्कृति का तो वैसे प्रतीक है ही। वेदों में जो विदुषी स्त्री थी, गार्गी थी, मैत्रेयी थी, तो उन लोगों को यज्ञोपवीत पहनने का अधिकार था। तो आज हाँ, तो आज यज्ञोपवीत हम किसी को भी दे सकते हैं और उसके लिए कोई संस्कार स्पेशल, कोई रिचुअल्स ऐसा कुछ नहीं हो।
सबको ही, सबको दे सकते हैं, बस एक ही बात है, उसके मन में, अ, उसके जीवन में ऋषियों के सिद्धांत होने चाहिए, बस। इसमें कोई छुआछूत, कोई ऊंचा नीचा, कोई वर्ग, कोई सम, सम, समुदाय, समूह, जाति, धर्म, कुछ नहीं, ठीक? कोई भी पहन सकता। और कोई प्रश्न हो? आपको भी प्रश्न है? क्या प्रश्न है?
আমি হিন্দি জানি না, কিন্তু আমি বাংলা বলতে পারি।
पा-, हिंदी, आपको तो हिंदी बोल रहे हैं आप तो। हाँ बोलो।
আমি যেন লেখাপড়া ভালোভাবে করতে পারি, তুমি আমায় আশীর্বাদ করো।
अब
আমি যেন লেখাপড়া ভালোভাবে করতে পারি।
लो, आज जरा जाओ, अच्छे से आशीर्वाद दे दिया।
तो वो छह पहनते हैं, तो हम पहन सकते हैं।
हाँ, ये, ये कह रहा है कि हमारे यहाँ छह वाला पहनते हैं। वो छह वाला इसलिए पहनते हैं, एक बेट, एक बहनों का नाम का, एक अपने नाम का, तो अपना अपना ही पहन ले। क्या नाम है? दिवाकर। ये ठीक पूछा इसने। छह वाला पहनते हैं,
छह वाला नहीं होता बेटा, दो होता, जोड़ पेड़ में।
दौड़ा पैर पहन लेते हैं। पैर क्यों पहनते हैं?
इसमें ना मैं थोड़ा सा बता दूं, जो सनातन परंपरा में यज्ञोपवीत वैसे तीन धागों वाला ही यज्ञोपवीत होता है। दुनिया में यज्ञोपवीत छह धागे का कोई सा भी नहीं होता, वो पैर में पहना जाता है, यानी जोड़े में पहना जाता है। जोड़े में पहनने का रीजन दो तीन कारण माना जाता है। कई लोग कहते हैं कि ब्रह्मचारी को एक पहनना चाहिए, गृहस्थ को दो पहनना चाहिए, कुछ लोग और और बातें करते हैं, पर उसमें सिंपल सी बात इतनी है क्योंकि कई लोग ये भी कहते हैं कि एक खंडित हो जाए तो दूसरा बचा रहे, इसलिए भी डबल पहनते हैं। जो टूटना होगा तो ये जब इकट्ठे ही टूटता है, जब एक साथ ही पहन करके डाल करके रखते हैं तो उसका कोई अंत नहीं है। जो स्त्री और पुरुष दोनों को पहनने का जो विधान था, उसके बाद में सिर्फ जो पुरुषों में शिफ्ट हो गया, इसलिए एक का दो हो गया और कोई रीजन नहीं है, जनेऊ एक ही है। ठीक है बेटा,
तो आपके घर वाले यदि ऐसा बोले कि डबल ही पहनना है तो डबल पहन लेना, पहन लेना बस। किसी को पैर में भी पहनना हो तो मतलब उसमें ज्यादा बहस करने की जरूरत बस, ठीक है। हाँ जाओ। हाँ बेटा,
स्वामी जी मैं यहाँ सुबह यज्ञ में बैठती हूँ तो वहाँ माता जी ने मुझे जनेऊ पहनाया है, तो मुझे ये पूछना है, अब मैंने धारण कर लिया है, जैसे ये मैला हो जाएगा तो इसे उतारने का कैसे क्या करना है?
मैला हो जाए तो उसको जैसे धोते हैं ना, पहने पहने जैसे उसको थोड़ा साबुन लगा लिया या ऐसे उसको साबुन लगा के वहीं धो लिया करें।
हाँ जी। जी। जी।
इसको कुछ लोग ना ऐसे परंपरा तो यही है कि इसको वहीं गले में पहने पहने ही धोना चाहिए, लेकिन कुछ लोग निकाल के फिर ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के धो के फिर पहनते हैं। ये अच्छी परंपरा नहीं है। मतलब मैंने बोला ना, यज्ञोपवीत की जो मूल परंपरा है वो इतनी गहरी है कि यज्ञोपवीत एक बार भी अपने हृदय से अलग, तो उससे इतना प्रेम हो जाए हमारा, इसलिए इस बात को कहते हैं। तो पहने पहने ही धो लेना चाहिए, कोशिश तो यही करना।
पहले दिन जब मैंने धारण किया तो मुझे मालूम नहीं था, तो मैं पंचकर्मा के लिए जाती हूँ, तो मैंने उस दिन के गंदा ना हो निकाल दिया था।
कोई बात नहीं, कोई नहीं, तो उसको पंचकर्मा में जाते हो तो उसको बाद में धो लिया करो।
तो
जैसे शरीर पे साबुन लगाते हैं तो इस पे भी साबुन लगा लो,
जी। फिर जब धीरे धीरे अगर ये मतलब छूटने लग जाए, अगर टूट जाएगा, फिर ये पुराने वाले का क्या करना है?
तो नया पहन लेना। तो पुराने वाले को उतार करके आप लोगों को इसकी एक व्यवस्था दे देंगे,
जी। जी।
तो उसको एक एक ऐसे किसी कूड़ेदान में नहीं डालना चाहिए इसको, ठीक है ना।
हाँ जी, हाँ जी।
पहले तो ऐसे पवित्र वृक्षों पर ऐसे डाल देते थे, बड़ पे, किसी ऐसे उस पे। तो आप लोगों के किसी का भी यज्ञोपवीत खंडित हो जाए तो उसका एक स्थान विशेष बना देंगे, तो उसी में यज्ञोपवीत उसी में डाल देंगे सब, ठीक है।
जी।
अपने क्योंकि कॉलेज में तो ये व्यवस्था हो सकती है, ठीक है बेटा।
जी। स्वामी जी।
नमस्ते बेटा।
स्वामी जी ये कहना था, आपने ये बताया कि उस उस समय शिक्षा से वंचित करने के लिए भी तो ये हटाया गया था, तो ये आपने नहीं बताया।
अच्छा ठीक है, जाओ।
और स्वामी जी जैसे मैं ये पहनूँगी तो मैं नॉनवेज खाती हूँ तो
तो अच्छा ये बताओ, अब ते इसकी क्लास लेते हैं थोड़ी देर। क्या नाम बेटा?
निशान
निशा। कहाँ से हो?
बिहार से।
बिहार से। अब इस एक प्रश्न इसका ये है कि बाबा जी एक बात ये भी तो थी, हमें शिक्षा से वंचित करने के लिए जनेऊ नहीं दिया जाता था, क्योंकि जिसका जनेऊ होता था वही पढ़ता था। स्त्री शूद्रो ना दिया था, हम ऐसा बोल दिया गया बीच में कि स्त्री और शूद्र को पढ़ना नहीं चाहिए। तो अब ये बोलती है मैं, लेकिन बाकी तो सब काम ठीक है, मैं मांसाहार करती हूँ। तो ये बिहार में, नॉर्थ ईस्ट में और इधर भी बहुत हो गया है, कुछ लोग मांसाहार करते हैं। तो साइंटिफिकली अभी जब आप इसके ऊपर पूरी दुनिया में रिसर्च हो चुका है कि शाकाहारी मनुष्य के लिए श्रेष्ठ आ रहा है, ये समझ गए हैं ना? दूसरी बात, किसी को प्राणी को मारना अच्छी बात है या बुरी बात, आप बताओ। तो थोड़ी देर मेरे प्रश्नों का उत्तर दे दो।
बुरी बात है,
बुरी बात है। तो किसी को भी मारते हैं तो उसको पीड़ा होती है कि नहीं होती?
होती है।
अपने सुई भी चुभे तो कष्ट होता है कि नहीं? और हमारा कोई गला काटे तो?
हॉस्टल में रहती हूँ तो वहाँ पर सही खाना नहीं मिलता, तो फिर
हाँ, मांस बढ़िया मिलता है, ये बहाना मत लगाओ। हमारे हॉस्पिटल में तो हम सबको शाकाहार देते हैं। देखो बेटा, इसमें ऐसा है, आपको यदि खाना कभी खाने की बात नहीं, खाना तो फल बहुत अच्छा मिल जाता है, नहीं तो पतंजलि का नूडल लेकर जाना अपनी गाड़ी में भर के, ठीक है, वो खूब आटा नूडल खूब बढ़िया है, ठीक है। इसमें बेटा ऐसी चीजों से जितना देखो, सृष्टि का सिद्धांत है, जो हम करेंगे वो हमें वापस भोगना पड़ेगा। हम जितने मुर्गे खाएँगे उतनी बार अपने को मुर्गा बनना पड़ेगा, जितनी मछली खाएँगे उतना मछली बननी पड़ेगी। जितना हम जीवों को कष्ट देंगे उन सब में भी जीव होता है, आत्मा होती है, कितने प्यारे होते हैं। मुर्गा, गाय, भैंस, इनको सब खाते हैं ना, बकरी सब खाते हैं लोग खाने वाले, तो कितना प्यार करते हैं। देखो अपने घर में जब उनको रखते हैं तो कितना प्यार करते हैं, और उनको हम लोग, कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि बोल, जैसे कुछ बौद्ध लोग ना मांस नहीं खाते, बहुत से खाते हैं, तो खाते हो क्या कहते हैं, हम नहीं मारेंगे, कोई दूसरा मार के दे देगा तो खा लेंगे। लेकिन बेटा ये सब हिंसा के अंतर्गत ही आता है। तो नॉन वायलेंस यही ज्यादा अच्छा है। Cruelty and violence this is not good for a human being.
Yes, कोशिश करूँगी स्वामी।
हाँ ठीक, जा अब तेरे को यज्ञोपवीत पहनना है और आज से तेरे को मांस मछली छोड़ना है। जाओ बैठो। तो चलो अब यज्ञोपवीत आ गए सबके पास। तो अभी पहले प्रतीकात्मक रूप से जिनके पास पानी है वो आचमन कर लो, और जिनके पास पानी नहीं है वो मंत्र का श्रवण कर लेंगे। ओम अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा। दाएँ हाथ में ओम, दाएँ हाथ में से पी लो बेटा, दाएँ हाथ से यज्ञोपवीत अलग कर दो। ओम अमृता पिधानमसि स्वाहा। ओम सत्यम ह्यसः श्रीर्महे श्री श्रयतहंस। तीन बार ये आचमन कर लिया, उस हाथ को धो लेते हैं, तो हाथ को धोने को हस्त प्रक्षालन कहते हैं संस्कृत में। हस्त प्रक्षालन कर लिया, बाएँ हाथ की अंजलि में जल ले लिया। और जिनके पास जल नहीं है वो भी संकल्प करें कि हम अपना शरीर को, अपनी इंद्रियों को, अपने मन को पवित्र रखेंगे, ठीक है। ओम वांग मैं आस्यस्तु, बिना पानी कैसे स्पर्श कीजिए। ओम नसोर में प्राणोस्त, ओम अक्षणोर में चक्षुरस्तु, ओम कर्णयोर में श्रोत्रमस्तु, ओम बाह्वोर में बलमस्तु, ओम ऊर्वोर्म ओज, ओम अरिष्टानि मेंगानि तनुस्तन्वाम। सब मंत्र पाठ करेंगे। ॐ यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्रं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु। एक मंत्र सभी पढ़ेंगे। ओम यज्ञोपवीतम असि यज्ञस्य त्वा यज्ञोपवीतेन उपनयामि। अब उपनयामि धारण कर लीजिए आप इसको। उपनयामि का अर्थ होता है धारण करना। ऐसे आप ऐसे हाथ में बाईं तरफ से लेके ऐसे आप लोग ऐसे ही डालो बेटा, ऐसे डाल लो और बाद में फिर अंदर कर लेना। ऐसे ये, ये इसका सही तरीका है, जैसे हनुमान जी पहन के रखते हैं ना, ऐसे ऐसे राइट, राइट हैंड के नीचे से। जो बाहर से भी आए हुए हैं वो भी कोई पहनना चाहे तो पहन सकते हैं, ठीक है। और यज्ञोपवीत संस्कार के लिए तो पहले लोग तरसते रहते थे। शिवाजी महाराज का यज्ञोपवीत संस्कार कर, करने के लिए कितना संघर्ष करना पड़ा था। ऐसे बीच में एक कुछ लोगों ने अज्ञान के कारण से ऐसा बोल दिया कि खाली ब्राह्मण ही पहनेगा, किसी ने कहा फिर वैश्य तो पहन सकता, क्षत्रिय नहीं पहन सकता। फिर अलग अलग हमारे ऋषि मुनि हनुमान जी आदि का कुछ का तो हमें पता है, बाकी को किसी किसी का हम लोगों ने चित्रों से भी हटा दिया। अज्ञान के कारण से जैसा चित्र बना दिया, किसी ने इमेज बना दिया, वैसे मान लिया। सारे हमारे पूर्वज ऋषि मुनि यज्ञोपवीत धारण करते थे। और ऐसा किसी समर्थ गुरु के सानिध्य में अपने गुरु शिष्य परंपरा में यज्ञोपवीत पहनने को मिले, और वो भी हरिद्वार जैसे महातीर्थ में, महाधाम में यज्ञोपवीत संस्कार करने का अवसर मिले, तो यह हमारे जीवन का बहुत बड़ा सौभाग्य। और धन्वंतरी जयंती पर यह यज्ञोपवीत संस्कार अपने जिनका पहले नहीं हो पाया था ऐसे बच्चों का ये यज्ञोपवीत संस्कार हम कर रहे हैं। आज धन्वंतरी महर्षि की ये जयंती है और आज उन्हीं वो ना होते हमारे पूर्वज तो हमें ज्ञान कहाँ से मिलता। अपने पूर्वजों के प्रति हमें पूर्ण श्रद्धा और कृतज्ञता का भाव रखना चाहिए। अब आगे यज्ञ कुंड की तरफ मुख कर लेंगे, हवन करें।
जिनको यज्ञोपवीत नहीं मिला है, किसी को चाहिए तो यज्ञोपवीत ले लेंगे, बाद में तीन आहुतियां भी हवन में अर्पित कर देंगे। जो यज्ञोपवीत पहनते हैं उनको सब बुराइयों से दूर रहना है और वैदिक धर्म का प्रतीक है ना ये, किसका प्रतीक है बोलो? वैदिक धर्म का, ऋषियों की संस्कृति का, वैदिक संस्कृति का। तो वैदिक संस्कृति को जीवन में जीना है, बस इतनी सी बात है। तो आइए सब मिल करके अब साल में ये कभी-कभी हवन कर लिया करो, पहले तो रोज करते थे उसको पंच महायज्ञ क्या बोलते हैं बोलो? ये सबके लिए बोल रहा हूं, पंच महायज्ञ सब करते थे, पहले रोज करते थे, आप अब बीच में छोड़ दिया तो फिर क्या करते हैं, घर में किसी ने कोई देवता रख लिया, कोई देवी रख ली, कोई मूर्ति रख ली और उसमें कुछ ना कुछ मंत्र पाठ ऐसे ही करते रहते हैं। तो मूल परंपरा हमारी यज्ञ की थी। मूल परंपरा किसकी थी? यज्ञ की, यज्ञोपवीत। उसी से ही यज्ञ से जो पवित्र है उसको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? यज्ञोपवीत। यज्ञोपवीतम परमम पवित्रम प्रजापतेर्यत् सहजम पुरस्तात् आयुष्यम अग्रम प्रतिमंच शुभ्रम यज्ञोपवीतम बलमस्तु तेजाय। यज्ञोपवीतम असि यज्ञस्य त्वा यज्ञोपवीतेन उपनयामि। तो ये ऐसी परंपरा है ये।
परम श्रद्धेय वंदनीय हम सब के लिए प्रेरणा और आदर्श श्रद्धेय स्वामी जी, आचार्य कुलम के निदेशक आदरणीय सैनी जी, प्राध्यापक हमारे कुंडू जी और AYURVEDA महाविद्यालय के प्राचार्य हमारे डॉक्टर शर्मा जी, सभी AYURVEDA महाविद्यालय के प्राध्यापकगण, सभी प्रिय छात्र और छात्राओं, साथ में बाहर से पधारे हुए हमारे सभी अतिथिगण, आज के इस पावन अवसर पर यहाँ पर मेरे सम्मुख आईटीबीपी जो भारत तिब्बत पुलिस बल है उसके हमारे करीबन बयालीस भाई यहाँ पर पधारे हैं, जो ऋषिकेश से दौड़ते हुए पैदल आए हैं। उनको बहुत, हाँ, ये सामने बैठे हैं, इनका सहायक सेनानी श्री के आर मीणा जी इनका नेतृत्व कर रहे हैं, इंस्पेक्टर पृथ्वीपाल सिंह जी, सुशील नेगी जी, उनके नेतृत्व में ये सब भाई आए हैं। तो इस धन्वंतरी जयंती के, धन्वंतरी त्रयोदशी के इस पावन अवसर पर आप सबको भी बहुत शुभकामनाएं कि यह सुस्वास्थ्य का दिन, समृद्धि का दिन, सुरक्षा का दिन भी बन करके हम सब देशवासियों की रक्षा के लिए, तो आपका स्वास्थ्य क्योंकि सक्षम है, करीबन 40 किलोमीटर आप दौड़ करके आए हैं और इस स्वास्थ्य के पवित्र इस मंदिर में, यह स्वास्थ्य का मंदिर है। भगवान के पास जाते हैं, प्रार्थना करते हैं। यहाँ भी विविध तरह की आशाओं को लेकर के, भावनाओं और संवेदनाओं को लेकर के प्रतिदिन हजारों की संख्या में लोग आते हैं। श्रद्धेय स्वामी जी के पुरुषार्थ से, उनके आशीर्वाद से, जो हमारी ऋषियों की विधा है योग और AYURVEda, इस संस्थान का नाम श्रद्धेय स्वामी जी चाहते तो अपने नाम पर रख सकते थे। जो योग सिखाते हैं उसकी ब्रांडिंग भी हम अपने नामों से कर सकते थे, क्योंकि आजकल जमाना ही कुछ ऐसा है, थोड़ी सी दो आखर पढ़ लिया तो वो सब फिर अपने ऊपर घटा लेते हैं। परंतु यह श्रद्धेय स्वामी जी की महानता और उनकी हृदय की उदारता है। उन्होंने कहा कि जो कुछ हम कर रहे हैं वह हमारा कुछ भी नहीं है। उन ऋषियों की विधा है, उन महर्षियों की परंपरा है। यदि वो ऋषि और महर्षि ना होते तो हम कहीं भी ना होते। आज हम जहां भी हैं उन ऋषियों की वजह से हैं, इसलिए नाम तो ऋषियों का होना चाहिए। इसीलिए इसका नाम PATANJALI YOGPEETH रखा गया। मेरे प्यारे बच्चों, मैं यही कहना चाहता हूं, हमारे हृदय में कृतज्ञता का भाव होना चाहिए, कृतज्ञता का भाव होना चाहिए अपने पूर्वजों के प्रति, कृतज्ञता का भाव होनी चाहिए अपने माता पिता के प्रति, जिन्होंने तुम्हें पैदा किया, पाला पोषा और उनकी आंखों में तुम्हें लेकर के बहुत सारे स्वप्न हैं। उन स्वप्नों को खंडित मत होने देना। यहाँ पर आप आए हो, अब आचार्य गणों के सानिध्य में आप रहोगे, उनकी भी बहुत सारी आशाएं आपको लेकर के हैं। उन आशाओं को कभी भी किसी भी तरह से उसमें कहीं आघात मत पहुंचने देना। तुमने यदि जीवन का लक्ष्य यह ठान लिया कि मेरे किसी भी कार्य से मेरी मैं संस्कृति के ऊपर आंच नहीं आने दूंगा, मैं अपने माता पिता और गुरुजनों के सम्मान को कहीं ठेस नहीं पहुंचने दूंगा या पहुंचने दूंगी, यदि ये भाव आपके अंदर आ गया तो समझ लेना कि वह दिन दूर नहीं, आप ऋषियों की परंपरा में वो ऋषियों के सच्चे अनुगामी के रूप में इस दुनिया में लोगों को दिखाई दोगे और लोगों के आंखों के तारा बनकर के कुछ करके दिखाओगे।
तो आज का दिन भगवान धन्वंतरी के पूजन और स्मरण का नहीं, भगवान धन्वंतरी सदृश जितने भी AYURVEda परंपरा के ऋषि महर्षि हुए हैं, उन ऋषि महर्षियों को स्मरण करते हुए संकल्पित होने का दिन है कि प्रभु इतनी शक्ति देना कि उन ऋषि महर्षियों की परंपरा के हम सच्चे अनुगामी बनकर के दिखा सकें। आज का दिन वह दिन है। दुख, दारिद्र्य, पीड़ा और रोग शोक से व्याकुल मानवता के लिए हम शीतलता प्रदान कर सकें, उनको कहीं ना कहीं उनके व्याधियों को दूर करने के लिए हम निमित्त बन सकें। इस भाव से हमको अपने जीवन के अंदर सामर्थ्य को धारण करने का प्रयास करना है। तो आज की इस पावन दिन पर, इस धन्वंतरी त्रयोदशी के पावन अवसर पर, धनतेरस के पावन अवसर पर हम संपूर्ण देशवासियों को इस PATANJALI YOGPEETH प्रांगण से, इस पवित्र यज्ञवेदी से हम शुभकामनाएँ अर्पित करते हैं कि सभी के जीवन में सुख, समृद्धि, शांति और सुस्वास्थ्य की प्राप्ति भगवान सबको कराएँ और लोगों के दुख के पीड़ा को, दुख को, कष्ट को दूर करने में यह PATANJALI YOGPEETH जिस तरह से कार्य कर रहा है, श्रद्धेय स्वामी जी के आशीर्वाद से लाखों लाखों हमारे योग शिक्षक भाई बहन, हजारों की संख्या में हमारे AYURVEda के चिकित्सक बंधुओं ने पूरी योगदान प्रदान कर रहे हैं। उन्हें सबको भी शुभकामनाएँ और पूरी ताकत और ऊर्जा के साथ में इस MISSION और अभियान को लक्ष्य तक पहुंचाएँ, यही हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आप सबको बहुत भगवान से प्रार्थना। ओम।
अब मैं परम पूज्य योग ऋषि स्वामी जी से निवेदन करता हूँ कि वे अपने श्रीमुख से हम सबको अपने आशीर्वचनों द्वारा अनुग्रहित करें।
आज जैसे श्रद्धा आचार्य श्री ने कहा, धन्वंतरी जयंती है और धन्वंतरी जयंती का ही बाद में एक सर्वव्यापक रूप बना धनतेरस। आरोग्य में धन संपदा, सबसे बड़ा ऐश्वर्य, सबसे बड़ी संपत्ति, सबसे बड़ा धन किसका है? आरोग्य का है, स्वास्थ्य का है। और वह आरोग्य तन के स्तर पर, इंद्रियों के स्तर पर, मन के स्तर पर, बुद्धि के स्तर पर, चेतना के स्तर पर स्वस्थता। स्व माने अपने स्वरूप में, स्था माने ठहरना, अपने स्वरूप में स्थिति ही स्वस्थता है। ये बहुत बड़ा शब्द है। अपनी निजता में, अपने स्वरूप में, अपनी चेतना में, अपने अधिष्ठान में, अपने मूल प्रकृति में, अपने मूल स्वभाव में ठहरना, ये स्वस्थता। और जो इस अपनी निजता में, अपने मूल स्वरूप में ठहरता है, उसको तो फिर संपूर्ण का, संसार का संपूर्ण ऐश्वर्य मिल जाता है। और धनतेरस के रूप में आज लोग कहते हैं कि घर में कुछ ना कुछ हमें मार्केटिंग करनी है, कुछ ना कुछ खरीद के लाना है। कोई सोना खरीद के लाता है, कोई चांदी खरीद के लाता है, कुछ ना कुछ आज लोग खरीद के लाते हैं। ऐसा कहते हैं ये आज ये शुभ लक्षण है, शकुन है आज कि आज कुछ ना कुछ अच्छा खरीदना चाहिए। तो भाई सारे संसार में सब लोग सब वस्तुएँ खरीदने लगे तो बड़ा दिक्कत वाला काम हो जाएगा। इसलिए सबसे अच्छा है कि आज धनतेरस के दिन सबसे बड़ी संपदा दुनिया में ज्ञान है, और ज्ञान कोई कितना ही ले ले वो कमी नहीं पड़ती है उसकी। तो आज आप सब जो है पदार्थों के बजाय, वस्तुओं के बजाय ज्ञान को अपने भीतर धारण कर लो, यही सच्ची संपत्ति है, यही सच्चा धन है। और इसको सब धारण कर सकते हैं। और सच में यही आज हम लोग यहाँ पर हैं तो किस वजह से? हमारे पास नॉलेज है, हमारे पास ज्ञान है। आज करोड़ों लोग मुझे जानते हैं तो किसकी वजह से जानते हैं? ज्ञान की वजह से जानते हैं। मेरे से अभी बच, मैं बच्चों की शिविर लेता, बाबा जी आपको हाँ, की तरह से हमको फेमस होना है। मैंने कहा बेटा मैं फेमस किस बात से हुआ? बोले आपको योग आता है। मैंने कहा योग क्या है? बोले एक नॉलेज एक स्किल है। तो मैंने कहा आप भी स्किलफुल बनो, नॉलेजफुल बनो, तो सारी दुनिया में आपको भी पहचान मिलेगी। नॉलेजफुल बनो, स्किलफुल बनो, और यही धनतेरस है। बाकी तो धन तो आना जाना है। कहते ना ये लक्ष्मी क्या होती है? चंचल होती है। आज यहाँ, कल दूसरी जगह। ऐसे भी ये तो सर्कुलेशन है, ये तो पूरा जो आ, सिद्धांत समझाते हैं अर्थशास्त्र का, मनी सर्कुलेशन का, तो उसमें तो ये लक्ष्मी तो चंचल है, ये उसी से सारा चल रहा है। एक से दूसरे ट्रांजेक्शन, ट्रांजेक्शन उसमें चलते रहते हैं। चंचला का मतलब ट्रांजेक्शन। तो आज सबको धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और मैंने कहा सच्चा धन क्या है? स्किलफुल बनो, नॉलेजफुल बनो। और जो स्किलफुल होंगे, नॉलेजफुल होंगे, नॉलेज ही जब हमारे आचरण में आ जाता है, उसमें हम निष्णात हो जाते हैं, उसमें परफेक्शन आ जाता है, वह उसमें हम पुरुषार्थ करने लगते हैं, जैसा हम जानते हैं वैसे जीने लगते हैं, वो स्किल बन जाता है। इसी को नॉलेज और स्किल को हमारे यहाँ पर क्या कहा है शास्त्रों में? ज्ञान और दीक्षा। दीक्षा क्या है? स्किल। और ज्ञान क्या है? नॉलेज। तो ज्ञान दीक्षा आज का पर्व है आपका, और धन्वंतरी जयंती का एक बहुत बड़ा अवसर है और हमारे नए अंतेवासी, पुराने अंतेवासी, हम सब एक बात अपने हृदय में रखें, हम मात्र एक व्यक्ति नहीं, हम मात्र एक तो क्या है, हम भगवान के प्रतिनिधि हैं। किसके प्रतिनिधि हैं? हम भगवान के प्रतिनिधि हैं, महर्षि धन्वंतरी के प्रतिनिधि हैं, धन्वंतरी जी के, महर्षि चरक सुश्रुत के प्रतिनिधि हैं, महर्षि दयानंद के, ऋषियों के, ACHARYA BALKRISHNA जी के शिष्य हैं, प्रतिनिधि हैं, SWAMI RAMDEV के प्रतिनिधि हैं। शिष्य हो प्रतिनिधि हो, ये बात हमेशा याद रखो तो अपने भीतर हमेशा दिव्यता रहेगी। आदमी का माइंड सेट ही तो है जो उसको बनाता है। नॉलेज जैसा होता है वैसे थॉट्स होते हैं, knowledge, thoughts, emotions and action, बस इतनी तो लाइफ है, और इसके अलावा है क्या? तो ये ज्ञान आपके भीतर निरंतर बना रहे कि हम किसकी संतान हैं, मूलतः ईश्वर की संतान है, ऋषियों की संतान है, और उन्हीं जैसा विचार, उन्हीं जैसी विचार चेतना, उन्हीं जैसी भावनाएँ और उन्हीं जैसा आचरण हमारा होगा, उन्हीं जैसा नॉलेज, उन्हीं जैसे थॉट्स, उन्हीं जैसे इमोशंस, उन्हीं जैसे एक्शंस हमारे होंगे। तो बस आज का ये उपदेश है। ऐसे ही सब जिएंगे हमारी बेटियां पूरी दिव्यता के साथ। आपने सबने प्रतिज्ञा की कि जो यहाँ विधि निषेध है उसका आपने बोला था ना, विधि और निषेध, तो विधेय को करेंगे और निषेध से बचेंगे, बस इतनी सी बात आप मानेंगे तो पतंजलि AYURVEDA कॉलेज के विद्यार्थी हमारे भाई और हमारी बहनें ये देश के सर्वश्रेष्ठ AYURVEDA चिकित्सक बने, ये हमारी आपके लिए बहुत बहुत शुभकामना है।